हाँ कप्तान Rohit Sharma भाई, ये मैच तो जीत जाओगे ना न्यूजीलैंड से, क्योंकि पहले मैच में तो मैं खेला था इसलिए हार गए, इसलिए मुझे बाहर कर दिया। अब दूसरा मैच तो जीत ही जाओगे। अबे भैये, अरे तुम भैया खुद तो चलते नहीं हो, ये हम लोगों को बाहर करते रहते हो। अरे ना Virat Kohli ना Rohit Sharma, अरे भैया तुम इस घर के बड़े बुजुर्ग हो इस टीम के। अरे बड़े बुजुर्ग कुछ ना कर पा रहे तो भैया बाकी तो भैया बच्चे तो नल्ले हो ही जाते हैं। अब तुम लोगों से ही कुछ ना उखड़ पा रहा तो भैया शुभमन गिल आकर के क्या कर लेता। अरे भैया जब ऐसा ही खेलना था तो मैं ही कोई बुरा था क्या? अब देख लो क्या हाल मचा रखा है भैया, पूरी टीम एक सौ छप्पन रन पे लुल हो गई। ये कोई तरीका होता है यार? ऐसा लगा था कि जैसे भाई छियालीस रन आउट होने में सारा कुछ कसूर मेरा ही है जो मुझे बाहर कर दिया। अबे भैया ऐसे ना जीत पाओगे। ये देख लो न्यूजीलैंड वाले कितना तगड़े खेल रहे हैं, ऐसा लग रहा है इंडिया का होम ग्राउंड इनका है, हमारा नहीं है, क्योंकि ऐसा स्पिन विकेट बनाया है कि भैया हमसे तो रन ही नहीं बनते और ये लोग बड़ी आसानी से रन बना रहे हैं भैया, और इनके स्पिन गेंदबाज तगड़ी विकेट लेकर के जा रहे हैं। अरे सुन रहे हैं Virat Kohli भैया, अरे कैसे दिन आ गए भैया, हमको बुजुर्ग बना दिया है, इस टीम के बुजुर्ग लोग हैं हम। अरे भैया ऐसी बेइज्जती से तो भैया ऐसे जलील होने से तो अच्छा है भैया क्रिकेट छोड़ दे, क्योंकि ना तो टीम जीत पा रही है ना हमसे भी कुछ उखड़ पा रहा है भैया, सीनियर बन के बैठे हुए हैं, बाकी खिलाड़ियों की जगह रोकी, बाकी नए खिलाड़ी आकर भी कौन सा भैया कुछ उखाड़ रहे हैं। अबे ये देख लो जितने भी नए नए नल्ले हैं इनसे कुछ हो रहा है। अरे वो भी पिछले मैच में सरफराज ऋषभ पंत का थोड़ा बल्ला चला, बाकी वो बैठा रखा अपना रहाणे और भैया पुजारा, वो अच्छा खासा संभाल लेते मिडिल ऑर्डर में, लेकिन भैया उनको भी बाहर कर दिया। भाई हम तो कप्तान वप्तान कुछ नहीं है, हमारी चलती पिलती नहीं है, पता ना भैया कौन इस टीम को चुनता है। मेरी कोई गलती वलती नहीं है भैया, मैं भी अपनी जद्दोजहद में लगा हुआ हूँ। अगर ये ऐसा ही हाल रहा तो जल्दी रिटायरमेंट ले लेंगे, क्यों ना भाई Virat Kohli.
अरे शर्मा जी वो कहता है ना भाई, जब बुरा वक्त चल रहा होता है तो ऊंट पे बैठा आदमी को भी कुत्ता काट लेता है, तो वही हाल हमारा हो रखा भैया। कितने ही शतक लगाए हूँ, पचास सौ दस बीस पचास भैया कितने शतक ठोक दिए हूँ, कितने रन बना दिए हूँ भैया। जब टीम नहीं जीत रही होती है तो भैया सब बेकार हैं, ये सब पीछे हो जाते हैं। अब भाई देखो लोग कैसी कैसी बातें बना रहे हैं, बाकी गलती लोगों को भी नहीं है भैया, इंडिया में रह करके और इंडिया में हमें को बहुत बुरी तरीके से पेल रहे हैं। ये देखो इस मैच में दो सौ एक सौ अट्ठानवे रन तो बनाए दिए, दूसरा दिन है भैया, तीन सौ से ज़्यादा की इन लोगों की लीड हो गई है। अब तो यहाँ मैच फंसेगा ही फंसेगा। अब तो शर्मा जी इसी में है कि भलाई है कि भैया अगले पारी में जैसे ही दूसरी पारी शुरू होगी वहाँ भैया शतक से काम से काम नहीं चलेगा, शतक तो ठोकना ही ठोकना पड़ेगा और मैच जीतना ही जीतना पड़ेगा, वरना डब्ल्यू टी सी चैंपियन में पहुंचने का हमारा जो सपना है तीसरी बार पहुंचने का, वो बेकार ही हो जाएगा इस मैच के साथ।
अरे तो इंडिया वालों डब्ल्यूटीसी में पहुंच करके कौन सा तुमको जीतना होता है, वहां से भी तुमको हारना ही होता है भाई। इससे अच्छा है यहीं हार करके बाहर हो जाओ, क्यों भैया चक्कर में पड़े हो, वहाँ डब्ल्यूटीसी में फाइनल में जाओ फिर वहां से हार करके आओ। और बाकी ये मैच तुम हार ही चुके हो, पहला तो खैर तुम लोगों जलील होकर हारे हो, ये मैच भी लगभग हार चुके हो, तीन सौ रन और इस पिच पे भैया कतई नहीं। अभी तो हमारी पांच विकेटें बाकी, अभी तो कितने रन बनेंगे, दो ही दिन का खेल हुआ है भैया। ये मैच तुम हार चुके हो, अपना भैया बोरे बिस्तर बांध कर निकल लो, तीसरा मैच का चक्कर ही छोड़ दो भैया, वो भी ना जीता जाएगा तुमसे। तुम क्या सोच रहे थे स्पिन विकेट बना करके भैया न्यूजीलैंड वालों को या ढेर कर देंगे? अरे तुम खुद ही फंस गए अपने चक्कर में, बनाओ और स्पिन विकेटें और खेलो। अबे तुम कोई यहाँ भारी पड़ गए विकेट बनाना।